दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि oppo a3s mobile का वॉल्यूम बटन किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले आपने इसका सिम ट्रे निकालना है। सिम ट्रे निकालने के बाद इसका बैक कवर खोल दे। बैक कवर खोलने के बाद सबसे पहले आपने इसकी बैटरी को डिस्कनेक्ट कर देना है। उसके बाद डिस्प्ले वाला जैक, चार्जिंग फ्लैश स्ट्रिप वाला जैक निकाल दे और एंटीना केबल का जैक निकाल दे। उसके बाद इसके पेच खोल दे। सिर्फ मेन बोर्ड पर जो पेच लगे होते हैं वो पेच खोल कर इसका जो मेन बोर्ड है मोबाइल के पैनल से बाहर निकाल दे। इसी मेन बोर्ड के नीचे आपका ये वॉल्यूम बटन वाला स्ट्रिप होता है, तो आप ये राइट साइड पर देख सकते हैं, ये इसका वॉल्यूम वाला स्ट्रिप है। अब इस पर एक टेप लगा होता है, वो टेप खोल दे और इसका जो स्ट्रिप है इसको बाहर निकाल दे। ट्यूज़र की मदद से इसको बाहर निकाल दे। तो पहली दफ़ा निकालने में ये थोड़ा सा सख्त होता है, तो हो सके इसको थोड़ा सा गर्म कर दे। हीट गन से इसको गर्म कर दे या थोड़ा सा पेट्रोल इसमें डाल दे तो ये जगह आसानी से निकल जाएगी। ज़्यादा पेट्रोल नहीं डालना है क्योंकि इससे आपके स्क्रीन में चले जाएंगे और आपका स्क्रीन में फिर दाग नज़र आएंगे। तो गर्म करने से ये आसानी से निकल जाएगा। तो दोस्तों, ये इसका वॉल्यूम बटन वाला स्ट्रिप है। अब इसमें दूसरा नया स्ट्रिप लगा ले। तो इसको बिल्कुल उस तरह लगाना है जिस तरह ये लगा हुआ था। अगर इसमें थोड़ा सा भी फ़र्क हुआ तो फिर ये इसी तरह से काम नहीं करेगा। नया स्ट्रिप लगाने के बाद इसके नीचे थोड़ा सा गम लगा ले तो ये मजबूती से लग जाएगा। अब इस पर मेन बोर्ड लगा ले। मेन बोर्ड जब सही तरह से बैठ जाए तब इस पर डिस्प्ले वाला जैक, चार्जिंग फ्लैश स्ट्रिप वाला जैक और इंटरनेट केबल का जैक लगाकर आखिर में बैटरी को कनेक्ट कर दे और अब इस पर पेच लगा ले, मेन बोर्ड पर पेच लगा ले। तो दोस्तों, इस पर आपने वही पेच लगाने हैं जो पेच आपने इससे उतारे थे, दूसरे पेच नहीं लगाओगे क्योंकि अगर आपने इस पर बड़े पेच लगा दिए तो वो नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपके स्क्रीन को तोड़ देंगे। पेच लगाने के बाद इस पर बैक कवर लगा ले तो बैक कवर इस पर बिल्कुल सीधा रखकर साइड से थोड़ा सा जोर दे दे तो ये खुद ब खुद फिट हो जाएगा, ज़्यादा जोर देने की ज़रूरत।